गांधी एक ऐसे निडर नेता थे जिन्होंने एक बड़े समाज का ख्वाब देखा और पूरे देश को उसमें शामिल कर लिया गांधी एक इतना बड़ा मॉरल फूस है जो के इंजस्टिस के बखराफ लड़ता है जब उनके बारे में सोचते हैं तो तीन चीजें सीधी माइन में आती है पहला तो नॉन वाइलन्स दूसरा धर्म नर्पेख्षता और तीसरा सबसे छोटे आम आदमी के बारे में सोचना मेरे लिए गांधी वो है जिससे मेरा मै बना है और जो खुग गया है गांधी पूरे विश्व के लिए अन्याय के खिलाफ न्याय की तलाश में समर्पित एक जीवन यत्रा का भी नाम है So Gandhi for me is about Swaraj and the deepest recovery of what it means to be human, what it means to be alive, what it means to be connected राजनीती को पवित्र बनाने वाले गांधी, पवित्र को राजनीती में लाने वाले गांधी उस गांधी से मैं सीखना चाहता हूँ, वो है मेरा गांधी गांधी को जाने भी ना आज देश जिन समस्याओं को से जूज रहे उससे बाहर नहीं आ सकता गांधी की रेलेवन्स तो आज इतनी है कि कभी थी ही नहीं, शहती है कि गांधी को हम उसके असली उपदेश के कॉंटेक्स में देख एक व्यक्ति आपको दिखता है, जो शायद एक नुकलियस की तरह आप बुन सकते हैं, तो मैं समझता हूँ, वो गांधी है, लेकिन उस गांधी को भी आपको अर्तालिस से उठा करके, दोहजार सत्रह में लाना होगा गांधी ने जिस तरह से भारत में राजनीती की, मैं कहूँगा जिस तरह से गांधी ने भारत में समाजनीती की, वो इस बात का अपने आप में प्रमाण है, कि वो भारतीय समाज की असलियत को पूरी तरीके से समझते थे Gandhi, for me, was a visionary who gave us an insight which is both political, spiritual, moral, ethical and economical. Gandhi is less about rule and governance and more about a way of life. . . .